हेलो गाइस, मुवी सेंपाई की नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है, जहां आज हम बात करेंगे ड्रैगन बॉल सूपर के एपिसोर 34 की सभी डीटेल्स के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं गोकु बैटल फिल्ड से बाहर गिर कर हार चुका था, पूरे अरीना में शान्ती चाई हुई थी, यूनिवर्स सेवन की टीम को इस पर भरोसा ही नहीं हो रहा था बीरस काफी गुस्सा था वहीं, बॉलमा क्रिलन को इस हार के लिए ब्लेम करती है चीची भाग कर गोकु के पास आती है जो की होश में आता है फ्रोश्ट भी गोकु से बात करने जाता है, वो कहता है कि उसे पता नहीं कि उसने गोकु को कैसे मारा पर वो गोकु की वज़ा से ही अपनी लिमिट्स को पुश कर पाया वो उसकी तरफ हाग बढ़ाता है और सभी उन दोनों को एप्रिशेट करते हैं गोकु अपनी टीम स्टेंड पर वापस जाता है जहां वीरस काफी नरास था वो कहता है कि गोकु अराम से जीट जाता अगर वो अपनी पूरी स्टेंड का इस्तमाल करता तो गोकु कहता है अगली बार ऐसा नहीं होगा वीरस कहता है कि अगली बार का शायद मौका ही ना मिले इदर चांपा भी बीरस को चीडाने लगता है जिससे बीरस और भढ़क जाता है युनिवर्स सैवन से अगला नमबर पिकलो का था वो पूछता है कि क्या उसका कोई चांस है जिस पर गोकु मना करता है गोकु बोलता है कि अगला नमबर वजीटा का है तो वो फ्रोश्ट को जितना कमज़ोर कर सके उतना बहतर होगा पिकलो फिल्ड पर आता है वो कहता है कि सभी उसे वीक समझते हैं और वो अपना केप उतार देता है तबी जाको भी वजीटा के पास आकर बैट जाता है जिसे मैच क्लोजली देखना था गॉंग बचता है और मैच शुरू होता है फ्रोश्ट पिकलो की तरह बढ़ता है पर पिकलो उसे डॉज कर देता है पिकलो स्पेशल बीम कैनन के लिए एनरजी इखटी करना शुरू करता है फ्रोश्ट समझ जाता है कि इस अटैक के लिए पिकलो को काफी एनरजी चाहिए होंगी तो वो पिकलो पर केयोस बीम शूट करना शुरू करता है पिकलो एनरजी चार्ज अब करते हुए उसे डॉज कर रहा था पिकलो भी फ्रोस्ट पर अटैक करता है पर वो उसे डॉज कर देता है फिर फ्रोस्ट लगातार के और शॉट फायर करता है जिसका एक शॉट पिकलो के पैर पर लग जाता है पिकलो जमीन पर आ जाता है और किसी तरह अपना कंसेंट्रेशन बनाए रखता है फिर वो अपने काफी सारे कलॉन्स बना लेता है जो कि फ्रोश्ट को चारो तरफ से घेर लेते हैं चामपा इधर से फिर कंप्लेट करना शुरू कर देता है पर बीरस उसे चुप करा देता है फिर फ्रोश्ट के उस बीम का यूज करके उन कलॉन्स को मिटा देता है Frost इस सब में ठक हार कर explosive wave को यूज करके सारे clones को एक ही बारी में निप्टा देता है फिर वो पिकलो पर 55 मारने लगता है जिने पिकलो ब्लोग कर रहा था फिर Frost पिकलो के injured leg पर मारता है और उसे एक किक मारता है इससे उसका concentration तूट जाता है जब Frost को लगा कि वो जी दिया तो अचानक एक हाथ आकर Frost को बान देता है वो असली पिकलो था जिसका plan काम कर गया था Frost बोलता है कि उसका सारा ध्यान उस energy पर ही था और जब वो गायब हुआ तो उसे लगा वो जी दिया पर वो पिकलो के plan में फस गया पिकलो बोलता है कि वो इसी moment का वेट कर रहा था और यूनिवर्स 7 में उसकी टीम भी काफी खुश हो जाती है जैसे ही पिकलो अपनी beam शूट करने वाला था अचानक सब कुछ धुंदला होने लगता है इस मौके का फायदा उठाकर Frost पिकलो को close आता है और डर्टी बस्ट अटेक यूज़ करता है पिकलो के अंदर एक होल बन जाता है और वो beam अस्मान में शूट हो जाती है जिससे उस डॉम में एक बड़ा छेद बन जाता है डैफरी Frost को विनर डिकलेर कर देता है बीरस काफी हरान था वहीं चामपा काफी खुश था तभी जाको अब्जेक्चन रेस करता है वो कहता है कि Frost वेपन का यूज़ कर रहा है और उसके राइट हैंड को चेक करने को बोलता है चामपा बोलता है कि ये गलत है गोकु भी जाको को बोलता है कि Frost ऐसा नहीं है तभी वेजीटा पूछता है कि क्या जाको ने उसे खुद देखा जाको काफी कॉन्फिडेंट था बीरस रेफरी को Frost को चेक करने को बोलता है रेफरी उसकी बोड़ी को सर्च करता है और उसे एक नीड़न मिलती है और बताती है कि जिस स्पेस पायरेट्स ने प्लैनेट मेयोनाई पर अटेक किया था वो Frost के लिए ही काम करते है Frost बताता है कि वही वार्स को शुरू करता है और फिर उन्हें खतम करता है फिर वो फाइटिंग से खराब हुई लैंड को सस्ते में खरीता है और फिर उससे प्रॉफिट बनाता है बेजीटा कहता है कि चाहे यूनिवर्स कितना भी डिफरेंट हो पर फ्रीजा कभी अच्छा परजन हो ही नहीं सकता सभी उसे बू करने लगते हैं कि पिकलो भी खड़ा हो जाता है चामपा वाडोस से पूछती है कि उसने एक ऐसे बन्दे को टीम में क्यों लिया वाडोस कहती है कि चामपा ने कहा था कि उन्हें जीतने वाले फाइटर्स लाने हैं तो उसने वैसा ही किया चामपा गुस्से में Frost को डिस्ट्रोई करने की बात बोलता है कि वेजीटा उसे रोख देता है वो कहता है कि उसे डिस्ट्रोई और डिस्कॉलिफाई करने की कोई जुरूर नहीं है क्योंकि वो अगला फाइटर है और वो उसे खुद निपटाएगा रेफरी कहता है कि पिकलो की हार को वापस ले लिया है तो वो कंटिन्यू कर सकता है वेजीटा बोलता है कि पिकलो अपना नाम विड्रो कर रहा है जिस पर पिकलो भी हावर देता है चामपा कहता है कि अगर Frost जीतता है तो वो उसे माफ कर देगा और अगर वो मैच पूरा ही जीत लेता है तो वो उसको सपोर्ट भी करेगा इधर बीरस कहता है कि वेजीटा उसको जल्द से हरा दे वेजीटा फिल्ड पर आता है जहां फ्रोस्ट कहता है कि वेजीटा काफी कॉन्फिडेंट लगता है वेजीटा कहता है कि उसकी आवाद से वो एनॉय हो रहा है जिसके साथ एक स्टेयर डाउं होता है और एपिसोड खतम हो जाता है